Welcome to our channel fantasy fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं India versus New Zealand world cup T twenty match जो कि कल खेला जाएगा दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, कौन से चेंजेस इंडिया कर सकता है, क्या चेंजेस हो सकते हैं न्यूजीलैंड की टीम में, क्या रहेगी बेस्ट स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की टीम क्या रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो पूरी वीडियो देखिएगा, आपको मजा आने वाला है। बात करें वेन्यू की, सो दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में मैच होने वाला है। सो यहां पर जो है ये नाइट मैच है। सो टॉस की जो अहमियत है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। यहां पर दुबई में आप टॉस जीतो और चेस करना जो है वो काफी इजी हो जाता है। और सेकंड इनिंग में ड्यू आने के भी चांसेस हैं, जिसके चलते सेकंड इनिंग में बैटिंग करना भी इजी होता है। और स्पिनर्स जो सेकंड इनिंग में बॉल करेंगे वो उन्हें ग्रिप नहीं मिलेगी उतनी अच्छी। सो स्पिनर्स को जो सेकंड इनिंग में है मदद नहीं मिलती है। सो टीम इंडिया के लिए बेस्ट होगा कि इंडिया कैसे भी करके टॉस जीते, इवन दो विराट का जो है रिकॉर्ड इतना अच्छा नहीं है टॉस में, बट कल जो है इंडिया के लिए डू और डाई मैच ही समझो। तो कल इंडिया को जीतना जरूरी है। सो टॉस जीतकर पहले जो भी टीम पहले टॉस जीतती है और फील्डिंग करने का फैसला कर सकती है। बात करें टीम न्यूज की, सो यहां पर हार्दिक पांड्या जो है वो फिट बता बताए जा रहे हैं और वार्म अप में उन्होंने बॉलिंग भी करी है। सो आपको एक से दो ओवर भी हार्दिक पांड्या करते हुए नजर आ सकते हैं। सो यहां पर जो टीम चेंज हो सकता है वो है भुवनेश्वर कुमार की जगह ठाकुर आ सकते हैं टीम में, और चक्रवर्ती की जगह अश्विन, बट ये थोड़ा अनलाइकली लग रहा है, मुझे लगता है कि चक्रवर्ती के साथ ही टीम कंटिन्यू कर सकती है। सो कल अगर कोई चेंज होता है तो यहां पर भुवनेश्वर कुमार की जगह ठाकुर टीम में आ सकते हैं। न्यूजीलैंड की तरफ से बात करें सो मार्टिन गुप्टिल के लास्ट मैच में हैरिस रॉफ की बॉल लग गई थी टॉप पर, बट अब वो ठीक है। सो ये वाले मैच खेलते हुए नजर आने चाहिए। यहां पर इनके कोच ने लास्ट मैच में बताया था कि वो एडम मिल्न को अपनी टीम में लेना चाहते थे, बट क्योंकि फर्गुसन की जगह मिल्न आए तो आईसीसी ने एकदम परमिशन नहीं दी कि स्ट्रेट अवे खिला लिए जाएं। वो सोडी की जगह मिल्न को खिलाना चाहते थे। सो इस मैच में हो सकता है आपको एडम मिल्न खेलते हुए नजर आ जाएं। सोडी ने पिछले मैच में भी बहुत अच्छी बॉलिंग करी थी और इंडिया के अगेंस्ट भी रिकॉर्ड काफी अच्छा है। तो अगर चाहे तो टीम सोडी के साथ कंटिन्यू कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पर टीम सिफर्ट की जगह भी टीम चाहे तो एडम मिल्न को ला सकती है, क्योंकि ऑलरेडी दो विकेट कीपर हैं, कॉनवे भी विकेट कीपिंग कर लेते हैं और यहाँ पर फिलिप्स भी है। तो टीम चाहे तो एडम मिल्न को आ, कल टीम में ला सकती है सोडी या टीम सिफर्ट की जगह, अदरवाइज और कोई खास चेंज होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की बात करें तो दोनों टीमों ने आठ आठ हेड टू हेड जीते हैं। सो दोनों ही इवनली बैलेंस रहेगा ये मुकाबला। मोस्ट रन्स की बात करें सो हिटमैन शर्मा, रोहित शर्मा के सबसे ज्यादा रन्स हैं। करंट जो प्लेयर्स हैं उनमें 338 रन है। विलियमसन का भी रिकॉर्ड अच्छा है, 325 रन उन्होंने बनाए हैं। और विराट कोहली कैसे दूर होंगे, तो 302 रन जो है उन्होंने भी बनाए हुए हैं आपस में। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो विलियमसन ने पिचानवे का स्कोर टिम सिफर्ट का चौरासी, बट टिम सिफर्ट वो टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हुए बनाए थे। यहाँ पर रोहित शर्मा के 80 और यहाँ पर जो है कोहली के 70 रन। सबसे ज़्यादा विकेट्स की बात करें तो ईश सोढी जो है वो 17 विकेट्स निकाल चुके हैं इंडिया के अगेंस्ट। यहाँ पर सेटनर के 12, बुमराह के 10 और सऊदी के 10। बेस्ट बॉलिंग की बात करें तो सेटनर ने 4 विकेट निकाले हुए हैं इंडिया के अगेंस्ट। बोल्ट की बात करें उन्होंने भी 4 विकेट निकाले हुए हैं और बुमराह ने 3 विकेट निकाले हुए हैं। आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर भी जुड़ सकते हैं। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है fantasy fortune के नाम से, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसी के थ्रू जुड़ना, क्योंकि फेक चैनल्स बहुत सारे हैं हमारे नाम के, तो फेक चैनल से बचना। कोई fantasy fortune के नाम से पैसे मांगे तो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। बात करें टीम इंडिया की, तो यहाँ पर रोहित शर्मा ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे केएल राहुल के साथ। अब देखो, मैंने लास्ट मैच में आपको बताया था कि इंडिया और पाकिस्तान के मैच के लिए कि इनको शाहीन अफरीदी से खतरा है। इस मैच में रोहित शर्मा को किससे खतरा है, वो है ट्रेंट बोल्ट, क्योंकि लेफ्ट आर्म बॉलर जो है उनसे ट्रबल रहती है। लेकिन इस बार इन्होंने काफ़ी हद तक मुंबई इंडियंस में उनके साथ वक्त बिताया है, तो काफ़ी खेले हैं साथ में। तो मुझे लगता है कि कल अगर पहले दो तीन ओवर यहाँ पर रोहित शर्मा खेल जाए, टैकल कर जाए ट्रेंट बोल्ट को, तो कल एक बड़ी इनिंग आप रोहित शर्मा से उम्मीद कर सकते हैं। और ट्रेंट बोल्ट भी रिसेंट मैचेस में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव नहीं नजर आए हैं, तो रोहित शर्मा कल अच्छी इनिंग खेल सकते हैं। राहुल का जो है ओपनिंग हमेशा मोस्टली अच्छा करते हैं, तो एक आपके लिए एक बहुत अच्छी पिक है। ग्रैंड लीग में आप दोनों को इंडिया के बॉलर्स लेकर आप दोनों को captain vice captain grand league में ट्राई एक साथ ट्राई कर सकते हैं। वो वो भी कॉम्बिनेशन मैं आपको एक ग्रैंड लीग का दिखाने वाला हूं। अब विराट कोहली की बात करें तो प्रैक्टिस मैच में बहुत कॉन्फिडेंट नजर आए थे और इनकी एक वीडियो भी आई है जिसमें शॉट मार रहे हैं और ईशान किशन जो है वो एडमायर कर रहे हैं कि शॉट है शॉट है। सो काफ़ी अच्छे प्रैक्टिस में नजर आए हैं विराट कोहली। सो टॉप थ्री जो है इंडिया का, इंडिया के लिए कल मैच जीतना जरूरी है। सो टॉप थ्री जो है इन पे ही रिलाई जो करेगी टीम इंडिया, और तीनों ही मुझे लगता है अच्छी फॉर्म में है और अच्छा कर सकते हैं। यहाँ पर बात करें सूर्य कुमार यादव की, तो सेकंड डाउन बैटिंग करेंगे। जब जब खेलते हैं, जितनी देर खेलते हैं अच्छा खेलते हैं, बट विकेट थ्रो करके मोस्टली आउट हो जाते हैं। आ, लेकिन अगर आप टॉप थ्री में से, क्योंकि क्रेडिट की प्रॉब्लम आएगी, आप सारे प्लेयर नहीं ले पाएंगे इस मैच में भी, तो अगर आप किसी इंडिया के टॉप थ्री में से या दो को या एक को ड्रॉप कर रहे हैं, उस टीम में आप सूर्य कुमार यादव को जरूर अपनी टीम में ले सकते हैं। ऋषभ पंत की बात करें, विकेट कीपिंग सेक्शन में हमारे पास पंत और यहाँ पर कॉनवे हैं। कॉनवे काफी अच्छे हैं, पंत भी काफी अच्छे हैं। सो अगर आपको पंत टीम में लेना है तो आप टॉप थ्री में से किसी एक या दो प्लेयर को ड्रॉप करके जाना, तब आप पंत लेना, अदरवाइज कॉनवे भी काफी अच्छी पिक रहेगी। हार्दिक पांड्या आ, कल के लिए ग्रैंड लीग के लिए सही पिक रहेंगी। वैसे रिसेंट फॉर्म बिल्कुल अच्छा नहीं रहा है, पूरा आईपीएल में अच्छा नहीं किया, लेकिन कल के मैच में बॉलिंग कर सकते हैं क्योंकि वार्म अप में बॉलिंग करते हुए नजर आ रहे थे प्रैक्टिस के टाइम पर।
तो प्रैक्टिस के टाइम पर बॉलिंग कर रहे हैं, एक दो ओवर आप इनसे कर उम्मीद कर सकते हैं कल के मैच में। तो ग्रैंड लीग के लिए आपकी पिक सही रहेगी, स्मॉल लीग में मैं तब भी इतना रिकमेंड नहीं करूंगा। उनसे बेटर रहेंगे रविंद्र जडेजा स्मॉल लीग में, क्योंकि प्रॉपर ऑलराउंडर है। अगर विकेट्स जल्दी भी गिरते हैं तो उस केस में रविंद्र जडेजा को प्रमोशन भी मिल सकता है और अपने चार ओवर पूरे करेंगे, प्लस बेस्ट फील्डर हैं तो आपको कहीं ना कहीं से पॉइंट्स का कंट्रीब्यूशन दे देते हैं। तो मेरे हिसाब से रविंद्र जडेजा ग्रैंड लीग के लिए भी काफी अच्छी कैप्टनशिप चॉइस है और आप स्मॉल लीग में भी अपनी टीम में कंसीडर जरूर करना। यहाँ पर ठाकुर और भुवनेश्वर कुमार दोनों में से कोई एक खेलेगा। ठाकुर मेरे हिसाब से खेलना चाहिए, बट हो सकता है टीम फिर से जो है भुवनेश्वर कुमार के साथ कंटिन्यू कर सकती है। भुवनेश्वर कुमार खेलते हैं सो रिसेंट फॉर्म अच्छा नहीं है, लेकिन ठाकुर खेलते हैं ना सो ठाकुर का रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है और कितनी बार हुआ है कि एक एक ओवर में दो दो विकेट निकाले हैं। सो टीम इंडिया अगर पहले बॉलिंग करती है सो ठाकुर मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। जो दो प्लेयर आपकी टीम में होने चाहिए कल के मैच में वो है जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद शमी। जसप्रीत बुमराह और शामी जो है स्टार्टिंग में गुप्टिल को तंग कर सकते हैं, दोनों फास्ट बॉलर हमारे, तो और वो बहुत ज़रूरी भी है क्योंकि अगर गुप्टिल का बल्ला चलता है तो काफ़ी दिक्कत हो सकती है। लेकिन मुझे लगता है बुमराह या शामी में से कोई एक जल्दी गुप्टिल को आउट कर सकता है। सो दोनों ही आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, स्पेशली अगर टीम इंडिया पहले बॉलिंग करती है। सो चक्रवर्ती लास्ट मैच में बिल्कुल अच्छे नहीं नजर आए थे, लेकिन ये ऐसा खिलाड़ी है जो कम कर सकता है। दुबई में स्पिनर्स को मदद मिलेगी, अभी तक इस सीजन मदद मिल रही है। सो अगर आप चक्रवर्ती को एज ए डिफरेंशियल प्लेयर आप अपनी टीम में लेना चाहें तो आप बिल्कुल ले सकते हैं। अगर आप तीन बॉलर लेके जाना चाहते हैं तो आप चक्रवर्ती को बिल्कुल कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि एक आधी बॉल भी अगर मिस्ट्री जो है वो समझ नहीं आई तो ये बोल्ड और एलबीडब्ल्यू ले सकते हैं। सो आपके लिए अच्छी पिक बन जाएगी, स्पेशली अगर टीम इंडिया बॉलिंग करती है। डेथ बॉलिंग की बात करें तो यहाँ पर बुमराह है और मोहम्मद शमी। इंपॉर्टेंट खिलाड़ी की बात करें तो के राहुल, रोहित शर्मा, विराट कोहली, जडेजा, बुमराह और मोहम्मद शमी। अगर ये खिलाड़ी जो है आप अपनी टीम में ले लेते हैं तो काफी हद तक टीम इंडिया जो है वो कवर हो जाती है। बात करते हैं न्यूजीलैंड की तरफ से। सो मार्टिन गुप्टिल है, खतरनाक खिलाड़ी है, इनको ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन किया जा सकता है। स्मॉल लीग के लिए भी अच्छी पिक है, बट मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि इंडियन पेसर्स जो हैं कल गुप्टिल को ज़्यादा लंबा शायद ना खेलने दें, लेकिन अगर आपके पास क्रेडिट बच रहे हैं सो खिलाड़ी बहुत अच्छा है। न्यूजीलैंड को अगर विन करना है सो गुप्टिल को अच्छा करना होगा और दोनों टीमों के लिए ये डू और डाई मैच है। जो टीम जीतेगी उनके काफ़ी चांसेस हो जाएंगे कि वो सेमीफाइनल क्वालिफाई कर सकती है। सो अगर न्यूजीलैंड के फेवर बना रहे हो टीम तो फिर आप गुप्टिल को अपनी टीम में जरूर रखना। डेरल मिचेल एक यूजफुल खिलाड़ी है जो आपको कम क्रेडिट में मिल जाएंगे, ओपन भी कर रहे हैं और आपको एक दो ओवर भी बॉलिंग करके दे सकते हैं। सो एक आपके लिए डिसेंट पिक बन जाएगी कम क्रेडिट में, और इस मैच में क्योंकि क्रेडिट की प्रॉब्लम है सो मेरे हिसाब से काफी अच्छी पिक रहेगी। ग्रैंड लीग में आप इनको कैप्टन कर सकते हैं। बात करते हैं केन विलियमसन की। सो वन डाउन आएंगे, सबसे रिलायबल बैट्समैन है और कल के मैच में मैं इनसे चालीस चालीस रन तक की उम्मीद कर रहा हूं। तो एक सेफ वाइस कैप्टन की चॉइस जो है केन विलियमसन कल के मैच में बन सकती है। तीस चालीस रन मुझे लगता है करने चाहिए। हाँ, इवन दो बैटिंग बहुत ईजी नहीं है वहां पर, बट स्टिल एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, सो इतने रन की हम इनसे उम्मीद कर सकते हैं। डिवॉन कॉनवे अगर बाई चांस गुप्टिल नहीं खेलते, वैसे वो फिट है तो कल का मैच खेलने चाहिए, लेकिन अगर बाई चांस वो नहीं खेल पाते तो कॉनवे ओपन करेंगे, फिर तो आपकी टीम में हंड्रेड परसेंट टीम में होने ही चाहिए। अदरवाइज सेकंड डाउन के लिए बुरी पिक नहीं है अगर आप इंडिया के फेवर में बना रहे हो, क्योंकि आपके पास पंत और कॉनवे दोनों हैं, आप दोनों के साथ जा सकते हो विकेट कीपिंग सेक्शन में। बट कॉनवे आपको सिर्फ बैटिंग के पॉइंट्स देंगे, विकेट कीपिंग नहीं कर रहे हैं, तो आपको फील्डिंग के पॉइंट्स दे सकते हैं। लेकिन अगर आपको पंत में और आपको कॉनवे में किसी एक को प्रेफर करना है, सो आप जिसके फेवर में टीम बना रहे हो आप उससे अपोजिट टीम का विकेट कीपर लेकर चलना। अगर आपको लगता है इंडिया विन करेगी सो आप कॉनवे को टीम में ले सकते हो, या फिर अगर आपको लगता है कि इंडिया का टॉप ऑर्डर चलेगा उस केस में आप कॉनवे ले सकते हो। अगर आपको लगता है इंडिया का टॉप ऑर्डर जल्दी आउट होएगा लास्ट मैच की तरह, उस केस में आप अपनी टीम में पंत को लेके चल सकते हैं। ग्लेन फिलिप्स आपको बैटिंग, बॉलिंग, फील्डिंग, कीपिंग सब कुछ करके देता है ये खिलाड़ी, सो एक ग्रैंड लीग के लिए अच्छी पिक है। स्मॉल लीग में मैं ज़्यादा कंसिडर नहीं करूंगा, इवन दो टैलेंटेड बहुत हैं बट काफ़ी नीचे बैटिंग करते हैं और बॉलिंग से मैं ज़्यादा उम्मीद नहीं कर रहा हूँ इनसे, तो इस वजह से मुझे लगता है कि ग्रैंड लीग में ही रिकमेंड करूंगा इन्हें। और सेम है सिफर्ट का, सिफर्ट को भी टीम अगर चाहे तो ओपन करा सकती है अगर गुप्टिल नहीं खेलते बाय एनी चांस, अदरवाइज ऐसा होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। सो सिफर्ट भी जो है मैं ग्रैंड लीग में ज्यादा रिकमेंड करूंगा। सो फिलिप्स और जो सिफर्ट है उन्हें मैं स्मॉल लीग में कहूंगा इतना ज्यादा ट्राई नहीं करने वाला हूं मैं। यहां पर बात करते हैं जेम्स निशम की। सो जेम्स निशम इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, ये ऐसा खिलाड़ी है जो आपको ना या तो किसी भी मैच में नेगेटिव पॉइंट्स भी दे सकता है, वरना किसी भी मैच में ना सौ पॉइंट्स भी दे सकता है, क्योंकि जिस तरह की इसकी बॉलिंग है ये विकेट्स निकाल लेते हैं ऐसे बॉलर्स की। और यहाँ पर दुबई में स्पिनर्स को जैसे मदद है, और या फिर जो बॉलर्स जो जिनकी बॉल हल्की रुक के और फंस के आती है, और ऐसा खिलाड़ी है निशम। और जब ये फिफ्थ बॉलर होते हैं तो टीम जो है ऐसे खिलाड़ी को, बॉलर को टारगेट करती है। और कई बार जैसे ड्वेन प्रिटोरियस आज के टाइम पे बहुत विकेट्स निकाल रहे हैं, सेम आपको निशम करके दे सकते हैं काम, और प्लस आपको बैटिंग से कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। तो मेरे लिए एक डिफरेंशियल प्लेयर का काम आपको एक करके दे देंगे जिमी निशम, सो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सेटनर की बात करें, सेटनर अंडररेटेड खिलाड़ी हैं, इनको बहुत कम लोग ट्राई करते हैं। अगर आप करना चाहते हैं बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि ये आपको अपने ओवर भी करके देंगे और जैसा आपने देखा इनका रिकॉर्ड अच्छा है इंडिया के अगेंस्ट। सो एक छुपा रुस्तम खिलाड़ी है, कब आपको 30 40 50 पॉइंट्स दे जाएगा पता नहीं चलता है। सो ट्राई करना चाहते हैं सो बिल्कुल अपनी टीम में कर सकते हैं। ईट सोडी मेरे हिसाब से कल के मैच में इंपॉर्टेंट होंगे, आ, इनके ऊपर भी ज़्यादा लोग ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन पिछले मैच में भी दो विकेट निकाले थे शायद, और उससे पहले इंडिया के अगेंस्ट काफ़ी अच्छा इनका टी ट्वेंटी रिकॉर्ड रहा है। तो मेरे हिसाब से जो ग्राउंड जैसा है वो ईट सोडी को काफ़ी अच्छा आ, अच्छा रहेगा इनके लिए, और मुझे एक से दो विकेट से इनसे उम्मीद है। टिम साउदी प्रेफर करना अगर टिम साउदी और बोल्ट आप दोनों को कंसीडर कर सकते हो अगर टीम जो है पहले बॉलिंग कर रही है। अगर सेकंड इनिंग में बैटिंग सेकंड इनिंग जो है इंडिया अगर चेस कर रहा है तो उस केस में आप टिम साउदी को अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन फर्स्ट इनिंग में बिल्कुल आप अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं। ट्रेंट बोल्ट का जो कल का मेरे हिसाब से काम होगा वो है रोहित शर्मा को फंसाना। सो अगर आप रोहित शर्मा को कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहे हो तो उस केस में ट्रेंट बोल्ट को आप अपनी टीम में ड्रॉप कर सकते हैं, क्योंकि शायद हो सकता है अगर बोल्ट ने आ, रोहित को जल्दी आउट करते हैं तो फिर रोहित फ्लॉप हो जाएंगे, अदरवाइज अगर रोहित खेलते हैं तो हो सकता है ट्रेंट बोल्ट उतने इफेक्टिव ना रहें। डेथ बॉलर की बात करें तो ट्रेंट बोल्ट और टिम साउदी इस टीम के होंगे। अगर एडम मिल्न खेलते हैं वो एक अच्छी पिक होंगे आपके लिए, क्योंकि रिसेंट परफॉर्मेंस उनकी काफ़ी अच्छी है, तो आप उन्हें साउदी और बोल्ट के ऊपर भी प्रेफरेंस दे सकते हैं अगर वो खेलते हैं तो। इंपॉर्टेंट खिलाड़ी की बात करें तो यहाँ पर गुप्टिल हैं, विलियमसन है, कॉनवे है, साउदी, बोल्ट और सोडी। ये अगर आप प्लेयर कंसीडर कर लेते हो तो काफ़ी हद तक आपकी न्यूजीलैंड की टीम जो है वो कवर हो जाती है। बात करें small league captain vice captain की, सो के राहुल, विलियमसन, विराट कोहली और रोहित शर्मा, आप इनमें से captain vice captain small league में कर सकते हो, ये अच्छी पिक रहेंगी। ग्रैंड लीग में आप यहाँ पर आ, मिचेल को, जिमी निशम को और ट्रेंट बोल्ट को आप कंसीडर कर सकते हो as a grand league captain vice captain. India की तरफ से अगर किसी को ग्रैंड लीग में बनाना है कैप्टन, सो रविंद्र जडेजा मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छी पिक हो सकती है। इवन दो मोहम्मद शमी भी, क्योंकि पिछले मैच में आपने देखा बहुत सारे कमेंट्स, नेगेटिव कमेंट्स मिले थे, मुझे लगता है इस मैच में शमी जो है दो विकेट तो निकाल सकते हैं, तो आप उनको भी कैप्टन जो है ट्राई कर सकते हैं। चलिए चलते हैं अपनी Dream11 की टीम की तरफ। तो बात करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन में हमारे पास पंत हैं और कॉनवे हैं, दोनों ही खतरनाक खिलाड़ी हैं। पंत पंत जो है अपने 30 40 50 पॉइंट मोस्टली मैचेस में दे देते हैं, और कॉनवे ऐसा खिलाड़ी है कि अगर इनकी प्रॉपर बैटिंग आ जाएगी तो ये 70-80 रन भी बनाकर दे सकते हैं। लेकिन अगर न्यूजीलैंड का टॉप ऑर्डर चलता है तो उस केस में फ्लॉप भी अगर इतनी बैटिंग ना आए तो हो सकता है इनसे पहले दूसरे प्लेयर्स को भी प्रमोशन मिल सकता है। बट मैं कॉनवे के साथ जा रहा हूँ। Rishabh Pant again not a bad pick, आप दोनों भी टीम में एक साथ ले सकते हैं। ऋषभ पंत का एडवांटेज ये रहेगा कि आपको विकेट कीपिंग के पॉइंट्स दे सकते हैं। कॉनवे अगर देखा जाए तो टेक्निकल बैट्समैन है, अगर आ, मौका मिलता है तो काफी लंबी इनिंग खेल सकते हैं। टिम सिफर्ट है, ग्रैंड लीग में रिकमेंड करूंगा क्योंकि विकेट कीपिंग के पॉइंट्स बिल्कुल दे सकते हैं, प्लस लोअर ऑर्डर में आपको हिटिंग भी करके दे सकते हैं। सो ग्रैंड लीग में ज़्यादा रिकमेंड करूंगा, स्मॉल लीग में पंत, या तो पंत के साथ जा सकते हैं या कॉनवे, या दोनों के साथ भी। मैं कॉनवे के साथ यहाँ पर जा रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन में यहाँ पर अब क्रेडिट की प्रॉब्लम आएगी, आप सारे प्लेयर जो है नहीं ले पाएंगे। बेसिकली आपको विलियमसन, कोहली या, और यहाँ पर रोहित में से किसी दो को पिक करना है, या फिर आप चाहें तो राहुल को भी ड्रॉप कर सकते हैं। सो मैं जो यहाँ पर दो प्लेयर जो मैं लेकर चल रहा हूँ वो हैं के एल राहुल और विलियमसन, दोनों मेरे साथ होंगे, मेरे मेरी टीम में रहेंगे। अब यहाँ पर चॉइस आ जाती है कि आपने हिटमैन शर्मा को लेना है या किंग कोहली को लेना है। आप किसको लेंगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, या फिर अगर आप राहुल और विलियमसन में से किसी का ड्रॉप करना सोच रहे हैं तो वो भी ज़रूर बताना। मैं यहाँ पर अभी के लिए रोहित शर्मा के साथ गया हूं। विराट कोहली को लेना है तो उस केस में हमें जो है विलियमसन को ड्रॉप करना होगा या फिर केएल राहुल को ड्रॉप करके विराट कोहली को ले सकते हैं। सो ये टफ डिसीजन है Dream11 पर, यही काफी हद तक आपकी जीत और हार हार तय करेगा। सो आपने सही प्लेयर पिक करना है। तो आप कमेंट करके जरूर बताना आप किस एक हाई क्रेडिट प्लेयर वाले को ड्रॉप करने की सोच रहे हैं। सो कमेंट करके जरूर बताना। यहाँ पर मार्टिन गुप्टिल है जो ओपन करते हैं, फील्डर बहुत अच्छे हैं तो फील्डिंग के पॉइंट दे देंगे आपको। प्लस अगर 10 बॉल भी खेल जाते हैं तो मोस्टली 15-20 रन तो उसमें बना ही देते हैं और बड़ी इनिंग खेलना भी जानते हैं और इंडिया के अगेंस्ट अच्छा है इनका रिकॉर्ड। तो लेकिन वो अलग बात है, मुझे लगता है इनको बुमराह जो है वो फंसा लेंगे। बुमराह या शामी इनको जल्दी कल आउट कर सकते हैं। अगर आप लेना चाहते हैं तो बिल्कुल ले सकते हैं। ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन चॉइस भी काफ़ी अच्छी रहेगी। यहाँ पर सूर्य कुमार यादव है जिनका सिलेक्शन काफ़ी कम है, लेकिन प्लेयर अच्छे हैं और तेज़ी से खेलते हैं, आते ही रन बनाने स्टार्ट कर देते हैं। तो बुरी पिक नहीं है, बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। दो ग्रैंड लीग चॉइस जो है वो आपके लिए फिलिप्स और पांड्या रहेंगे। मैं बैटिंग सेक्शन से अभी के लिए तीन प्लेयर ही लेकर जा रहा हूँ। यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन में जो मेरे पास रहेंगे वो हैं, यहाँ पर रविंद्र जडेजा के साथ मैं जा रहा हूँ। आप सेटनर को ले सकते हैं, निशम अच्छी पिक है। यहाँ पर डैरल मिचेल भी अच्छी पिक है, मैं डैरल मिचेल के साथ गया हूँ। एक तो ओपन कर रहे हैं, आपको ओपन करके देंगे, प्लस आपको एक आधा ओवर करके दे सकते हैं, बॉलिंग ज़्यादा उम्मीद ना करना, लेकिन आपका क्रेडिट सेव जरूर कर देंगे। सो मैं अपनी टीम में जरूर रख रहा हूँ इनको। यहाँ पर तीसरा जो खिलाड़ी मैं अभी के लिए रख रहा हूं वो है निशम। निशम को मैं अपनी टीम में कंसीडर कर रहा हूं। आप चाहो तो सेटनर को भी ट्राई कर सकते हो या फिर निशम की जगह एक्स्ट्रा बॉलर हम जरूर ले सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन में चलते हैं। यहाँ पर मेरे पास बुमराह और शामी मैं दोनों के साथ यहाँ पर जा रहा हूँ और यहाँ पर मैं जा रहा हूँ ईश सोडी के साथ। तो ये तीन खिलाड़ी हैं मेरे पास जो होंगे। एक ऑप्शन बचता है अब हमारे पास यहाँ पर। अब विराट कोहली देखो नहीं आ रहे हैं, तो या फिर अगर आपको विराट कोहली को हमने लेना है तो हम ये भी कर सकते हैं कि विराट को यहाँ पर लेके निशम की जगह जो है हम सऊदी को ले सकते हैं। सो ये कॉम्बिनेशन अभी के लिए हम ट्राई कर सकते हैं। आ, लेकिन यहाँ पर अगर पहले बॉलिंग न्यूजीलैंड की आती है तो उस केस में बोल्ट को मैं लेना प्रेफर करूंगा। सो अभी के लिए जो है ये टीम रख लेते हैं। सो इस टीम में जो है विराट कोहली भी हमारे पास आ गए हैं। यहाँ पर जो है निशम और बोल्ट नहीं आए हैं। सो ये एक टीम काफ़ी हद तक बैलेंस टीम नजर आ रही है। सो मैं इस टीम के साथ अभी के लिए जा रहा हूँ। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, एक से दो चेंजेस हो सकते हैं क्योंकि टॉस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। सो उस केस में हम यहाँ पर चेंजेस कर सकते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें, सो कैप्टन वाइस कैप्टन मैं यहाँ पर जो है अपनी स्मॉल लीग की कैप्टनशिप अभी के लिए मैंने राहुल को दी है और वाइस कैप्टन जो है विलियमसन के साथ जा रहा हूँ। यहाँ पर कोहली और यहाँ पर रोहित शर्मा काफ़ी अच्छी आपके लिए चॉइस रहने वाली है। बात करें Vision11 की, जहां पर क्रेडिट इशू नहीं है और एंट्री फीस सबसे कम है, पचास हज़ार का यहाँ कल गिव अवे भी है, सो आप ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में FORTUNE REFER CODE है, तीन सौ रुपये का साइन अप Bonus भी मिल जाएगा, सो आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये जो टीम है ये मेरी रहेगी Vision11 पे टीम। यहाँ पर कैप्टन जो है राहुल और वाइस कैप्टन विलियमसन ही रहेंगे। यहाँ पर रोहित शर्मा और विराट कोहली को भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। ग्रैंड लीग की टीम की बात करें सो ये मैंने एक ग्रैंड लीग टीम बनाई है आउट एंड आउट इंडिया के फेवर में कि टॉप ऑर्डर जो है यहाँ पर हमारे पास शर्मा और यहाँ पर के एल राहुल, ये ही दोनों मैच जिता दें। जैसा इंडिया हारी है ऐसा ही इंडिया कल न्यूजीलैंड को हरा दे। सो ये एक मेरी ग्रैंड लीग की टीम रहने वाली है। बाकी मैं आपको कुछ ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन कल टेलीग्राम चैनल पर भी दे दूंगा। सो टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना ज़रूरी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, सो उसी के थ्रू जुड़ना। आ, बाकी आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन दबा दो, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपको क्या लगता है कि कल कौन जीतने वाला है और सबसे ज़्यादा रन आपके हिसाब से कल कौन करेगा। आई होप इंडिया जीते, क्योंकि एक एक तरीके से ये क्वार्टर फाइनल मैच है। जो भी कल टीम जीतती है वो कल जो है क्वार्टर फाइनल सेमीफाइनल की ओर बढ़ जाएगी। सो एक एक वर्चुअली एक ये नॉकआउट मैच की तरह ही हम इसे देखकर चलेंगे। So I hope India win करे एंड आई होप आप सब बहुत अच्छा अमाउंट विन कर जाओ। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you guys.